मारे पास में ये दो चीज़े जमा हुई हैं देखिए एक शैतूत है और ये इमलिया है तो गाइस अभी मॉर्निंग के सवासाथ बज़ रहे हैं और मैं याप पर कंप्लेटले रेडियो चुका हूँ और मैंने सुलिमान को कॉल किया है तो हम जाते हैं मॉर्निंग पे वाकिंग के लिए जाते हैं उसके बाद हम एक फ्रेंड के घर पर जाएंगे बहुत मज़ा आने आला है तो विलोग को एंड तक देखना तो चलते हैं और इस विलोग को कंटिनू करते हैं दोनों भी गड़ए यहां पर है इसमें से हम en tre luck पर जाते हैं अ है ठाउली गाई सुलेमान भॉय भी हमारे यहां पर आचुके हैं सं है और आप हम जा रहें वाकिनग पर हम वाकिनग पर जा रहे हैं बट गाड़ी लेकर जा रहे हैं क्योंकि वहाँ से हमें एक फ्रेंड के घर पर जाना आए तो चलते हैं को यहाँ पर पार्क कर दिया है और यहाँ पर गॉर्डन में देखें यहाँ पर फुडबॉल खेर रहे हैं बच्चे तो हम भी रनिंग करते हैं यहाँ पर हमारी एक राउंड कंप्रीट हो चुकी है अब हम चलते हैं दूसरी यहाँ बहुत ठक चुके हैं एक ही में एक राउंड फर्स दे था ना अच्छका इसलिए थाँ जो जो आप वाव यहाँ पर पॉंच चुके हैं मुखशचचच बहुत बिलाटें ने यहाँ पर अलेगों बाई आप लोग आज आये हैं न हम अपने खेट का नजारा कराएंगे आज ठीक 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 बड़े मज़े आएंगे देख लेना यह हम पहुंच गए हैं अब यहां पर जाम के पेड़ा है यह शैतूत का प्राइब यहां पर अभी हम शैतूत के दरख के पास में आए हुए हैं शैतूत एक बहुत रहतरीन फल है यहां पर शैतूत के दरख के लावा इधर में आम का एक पेड़ है और भी बहुत सारे जाम के वगरा दरख हैं खेट का बहुत अच्छा मुसम हो रखा है हलकी हलकी धूप आ रही है तक रही है में एक यह तो है जाड़ के आगे में एक इंप्ली का जाड़ है नहीं चलते हैं चलते हैं देखते हैं लगी लगी आपने लटक नहीं यह यहां पर देखते हैं क्या रएक्शन देते हैं बहुत ज्यादा खट्ति हारी है है मैं तो नहीं खा पाषा रहा हूँ दिखते हैं सुलेमान भाय खाव पाते हैं या नहीं डिक्ते हैं टेस्ट करते हैं इसका कि बट यार खट्टी होने के बावजद मुदक्र भाई से शुट नहीं रही है पूरे ख्या रहे हैं इमलियां तोड़ने के बाद में अभी हमारे पास में ये दो चीज़े जमा हुई हैं देखिए एक शैतूत हैं और ये इमलियां है अगर आपको ये दोनों में से कोई आया इन्होंने हमें पीछे खेट का सारा नजारा हमें बताया और हमें बहुत अच्छी तरीखे से सारी चीज़ें बताई तो अब हम चलते हैं हमारे घर की तरफ रवाना होते हैं अभी टाइम साड़्याड बच चुके हैं ठैंक्स मुखसित भई कमेंट्स में जरूर बता आए अधिया अधिया थी अधिया अधिया चलते बाए फाइनली गाइज हम घर पर आ चुके हैं और अभी टाइम और तो नहीं बज रहे हैं तो अभी हम घर पर पहुंच चुके हैं हमें मुखसित बहुत ज्यादा बहुत अच्छा लगा यार एक तो बॉर्णिंग का वक्त था दुसरा इतना बहुत नादार लग रहा था न सारा के सारा बहुत मदा आया आई होप आपको यह विलोग पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक कर देना चैनल पर नहीं तो सब्सक्काइब कर देना ठैंक्स कर वात्र ओनना नहीं तो सब्सक्के लेबा इतना चैनल